ट्रेडर विक रीडिंग के ऊपर ये वीडियो है, ठीक है ना। विक को मतलब विक को देखकर कैसे आपको नेक्स्ट कैंडल अपना प्रेडिक्ट करना है, इसके ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ। और आज आप लोगों को एक चीज़ दिखाऊंगा भी लाइव, साथ में ट्रेड भी लाइव करूंगा, क्योंकि आ, पिछले वीडियो में कमेंट्स कुछ आई थी कि सर लाइव ट्रेड साथ में करते चलेंगे तो ज़्यादा समझ में आता है, ठीक है। अभी आप देख पा रहे होंगे कि एक अच्छा खासा रिट्रेसमेंट हुआ है, यहाँ पर ग्रीन कैंडल बनी हुई, तो यहाँ पर हम लोग एक क्या काम करेंगे, एक डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड बन रही है, ठीक है ना, डाउनवर्ड डायरेक्शन में बन रही, तो यहाँ पर डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड लेंगे। अभी रीज़न क्या है, डाउन ही क्यों लिया, मैं अब भी ले सकता था। देखिए गाइज, विक दो प्रकार से काम करती है, किसी भी कैंडल की विक दो प्रकार। अब ये ऊपर से रिजेक्शन नीचे की तरफ था, रेड कैंडल बनी यहाँ पर, आप देख पा रहे होंगे कहीं ना कहीं बायर्स प्रेशर इस जगह था, सॉरी सेलर्स प्रेशर इस जगह था, ठीक, ऊपर से रिजेक्शन था। अब इसमें नीचे से रिजेक्शन है, फिर भी मैंने डाउनवर्ड डायरेक्शन में यहाँ पर ट्रेड लिया, तो लिया क्यों, और अपनी ट्रेड प्रॉफिट में चल रही है, ठीक। इसका सारा सब कुछ यही आज बताने वाला हूं कि मतलब नीचे से रिजेक्शन आप देख पा रहे होंगे कि नीचे से कैंडल में रिजेक्शन है, फिर भी मैंने डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड ली हुई है। अभी उसका रीजन क्या है डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड लेने का, ये मैं आपको बताऊंगा। और इसमें ऊपर से विक में प्रेशर है, आप देख पा रहे होंगे, ये वाली कैंडल आप देखिएगा, ऊपर से प्रेशर है और फिर भी डाउन मार्केट आई, और इसमें नीचे से इस वाली कैंडल में प्रेशर है, मतलब आ नीचे से विक बनी हुई एक शैडो बनाई है इस कैंडल ने, तो ये रिप्रेजेंट तो वैसे ये कर रही है कि मार्केट कहीं ना कहीं बुलिशनेस मार्केट में है इस लेवल पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक लेवल ड्रॉ, ड्रॉ कर लेंगे हम लोग, तो रेक्टेंगल ले लेते हैं और एक लेवल ड्रॉ करना सही रहेगा मेरे ख्याल से इस जगह पर, यहाँ पर। तो यहाँ पर उल्टा काम क्यों हुआ, यहाँ पर क्यों मार्केट रेड साइड आई, ठीक है, क्यों रेड डोजी बनाया, यही सारा सब कुछ आज के वीडियो में है। लेकिन उससे पहले अभी तक मेरा कोर्स एंड वीआईपी ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो काफ़ी कुछ मिस कर रहे हैं, तो ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है ना। अब इसका रीजन मैं आपको बताऊंगा और इसका भी रीजन मैं आपको बताऊंगा, ठीक। थोड़ा सा मार्केट को छोटा कर लेंगे तो आप देखेंगे market higher low and lower low market का फॉर्मेशन चल रहा है, ठीक। अभी यहाँ पर एक अपवर्ड डायरेक्शन में ले लेते हैं क्योंकि अभी जोन को मार्केट ने ब्रेक नहीं किया है, ठीक। अब मेरा यहाँ पर नीचे लेने का रीजन मैं आपको बता देता हूं कि मैंने यहां पर नीचे ही इस कैंडल में ट्रेड क्यों लिया है। मैं चाहता तो इसको देखकर, इसके रिजेक्शन को, इस कैंडल के रिजेक्शन को देखकर ये भी ट्रेड अपनी प्रॉफिट में जा रही है, ठीक है, अभी लाइव ट्रेड साथ में करता हुआ चल रहा हूँ, आप लोग देख पा रहे होंगे इस चीज़ को। अभी जिन लोगों का कमेंट्स ये आया था कि सर साथ में लाइव ट्रेड करते हुए चलिए, तब नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्ट करिए तो अच्छा लगेगा, मतलब मुझे ज़्यादा समझ में आएगा, तो वही काम कर रहा हूँ। ठीक, अभी यहाँ पर नीचे से रिजेक्शन था इस कैंडल में, फिर भी मैंने डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड लिया। इसका साफ साफ रीजन था कि मार्केट एक जोन में फंसा हुआ था। अब जोन मैं ड्रॉ कर देता हूं इसको, ये देखिए यहां पर भी हम लोग, हम लोगों की ट्रेड प्रॉफिट में आ चुकी है। अब मैं एक जोन ड्रॉ करता हूं, तब आपको और ज्यादा समझ में आएगा। ठीक, तो मैं एक जोन ड्रॉ कर देता हूं, इसकी थिकनेस जोन की बढ़ा दूंगा और वो सपोर्ट जो ड्रॉ है उसको ड्रॉ रहने देंगे, और इसको मैं ऐसे यहाँ पर ऐसे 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 और ऐसे, ये एक जोन है। अभी जोन का ब्रेकआउट हो चुका है गाइस, ठीक है ना। अब कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ से बुलिश, अगर इस वाली जो कैंडल ये बन रही है, अगर इसमें नीचे से रिजेक्शन होगा तो मैं अपवर्ड डायरेक्शन के लिए ट्रेड करूंगा, अदरवाइज मैं फिर भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में आऊंगा। तो अभी देखते हैं, अगर, अगर रिजेक्शन होगा इसमें तब मैं अपवर्ड डायरेक्शन के लिए ट्रेड करूंगा। देखिए रूल बेस्ड ट्रेडिंग किया करो, रूल बेस्ड ट्रेडिंग से ये होता है कि कम से कम अपना रूल तो नहीं ब्रेक करते हो आप लोग। वैसे आप देखेंगे कि ऊपर से भी हल्का रिजेक्शन है और नीचे से भी हल्का ही रिजेक्शन है, तो कुछ खास यहाँ ट्रेड नहीं बन रही, लेकिन जोन के ऊपर आ चुकी है मार्केट, तो चलो ले लेते हैं, एक रिस्की ट्रेड है, अपवर्ड डायरेक्शन में मैंने ले लिया है, फिर भी अपवर्ड डायरेक्शन में ले लिया है तो रिस्की यहाँ पर, ठीक, मैंने पहले बोल दिया रिस्की ट्रेड है ये, ठीक, क्योंकि अच्छा खासा रिजेक्शन नहीं है, लेकिन अपने जोन को मार्केट ने ब्रेक किया है, तो नेक्स्ट कैंडल कहीं ना कहीं ग्रीन बन सकती है। ठीक, देखिए प्रोबेबिलिटी होती है मार्केट में, श्योर नहीं होता है। मार्केट में क्या होती है, प्रोबेबिलिटी होती है। अब यहां पर मैं आपको एग्जैक्ट समझा देता हूं कि यहां पर नीचे मैंने इसलिए ट्रेड लिया हुआ था, जबकि इस वाली, इसके पहली वाली कैंडल में, ये जो मैं कर्सर मूव कर रहा हूं, जो, अ, ग्रीन कैंडल है, इसकी पहली वाली कैंडल में नीचे से रिजेक्शन था, ठीक है, तो मुझे अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड लेना था, लेकिन मैंने फिर भी डाउन में ही लिया था, क्योंकि ये एक जोन में मार्केट, देखिए ये, ये रेड, उसके बाद ग्रीन, फिर रेड, ग्रीन, फिर ग्रीन, फिर रेड, ठीक, एक जोन में मार्केट फंसी हुई थी, यहां तक एक जोन में फंसी हुई थी, तो मैंने एक मतलब प्रोबेबिलिटी के हिसाब से ट्रेड लिया हुआ था, ये भी अपनी सारी ट्रेड्स प्रॉफिट में आ चुकी है। ठीक, साथ में ट्रेड करता हुआ चल रहा हूं। अब तो आप लोगों को ज्यादा समझ में आ रहा होगा। अब मेन बात आ जाते हैं इस पे कि इसमें ऊपर से रिजेक्शन था, फिर भी सर इसमें मार्केट ऊपर क्यों नहीं गई? ठीक, ऊपर से रिजेक्शन था भाई, ऊपर से रिजेक्शन है तो ये तो क्लियर कट, यहां पर कोई जोन में तो मार्केट फंसी नहीं है, यहां कहीं जोन में फंसी दिखाई पड़ रही, यहां पर तो ट्रेंडी मार्केट है, अप गई डाउन आई, ठीक, यहां पर जोन में थी, इसलिए मैंने डाउनवर्ड डायरेक्शन में, जबकि नीचे से विक बनी हुई, नीचे से शैडो ये बनी हुई है, उसके बावजूद मैंने डाउनवर्ड डायरेक्शन में यहां पर ट्रेड ली हुई थी।
क्योंकि मार्केट जोन में थी। ठीक, इसको जोन को और बढ़ा देंगे थोड़ा, ऐसे बढ़ा दिया मैंने। अब मेरी बात समझ में आई? अभी यहाँ कोई जोन तो है नहीं, तो जाहिर सी बात है अगर ऊपर से कहीं ना कहीं एक बैक सेलर्स प्रेशर आया है, मतलब इतनी लंबी ऊपर से नीचे की तरफ विक बनी है, तो कहीं ना कहीं इस जगह सेलर्स प्रेशर है। इस वजह से तो मैंने ट्रेड लिया है ना डाउनवर्ड डायरेक्शन में, इसलिए सॉरी मतलब मार्केट आई है ना डाउनवर्ड डायरेक्शन में, समझ गए। अब यहां पर क्या था, यहां पर सीधा सीधा एक जोन में मार्केट फंसी हुई थी, लाख जो है उसने नीचे से रिजेक्शन दिया हो और ग्रीन कैंडल क्लोज किया हो, तब भी ये रेड क्यों क्लोज हुई? इसको तो ग्रीन जाना चाहिए था, क्योंकि नीचे से रिजेक्शन था, नीचे से शैडो थी, नीचे से विक थी आपकी ये, ठीक है। क्लियर कट शो हो रहा था कि यहां से बायर्स प्रेशर है, बायर्स एक्टिव हैं, फिर भी और थोड़ा ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि ओटीसी जो मार्केट होती है, मेरे पिछले वीडियो नहीं देखते हो आप लोग, देख लिया करो भाई मेरे, ठीक है। मैं ये भी आप लोगों को बता चुका हूं कि जो ओटीसी मार्केट होती है तो कहीं ना कहीं ट्रेडर को फंसाती है। अब यहाँ पर एक अपवर्ड डायरेक्शन में लेना चाहूंगा, देखते हैं क्या होता है। मैंने ले तो ली है अपवर्ड डायरेक्शन में एक ट्रेड, ठीक है। हालांकि थोड़ा प्रेशर तो डाउन मुझे दिख रहा है, लेकिन फिर भी मैंने ले ली है, ठीक है। चलो अच्छा, यहां पर यह भी ट्रेड प्रॉफिट में जानी चाहिए मेरे ख्याल से, ठीक। अभी नेक्स्ट ही कैंडल प्रिडिक्ट करता हुआ चल रहा हूं ना आपके सामने, और हर एक ट्रेड अपनी प्रॉफिट में जा रही है, हर एक ट्रेड प्रॉफिट में जा रही है, हर एक ट्रेड, शुरुआत से वीडियो देख लीजिए, एक भी ट्रेड अपनी लॉस में गई हो, ठीक। क्यों अब यहां पर, अब इस जगह क्यों लेने का रीजन रहा मेरा अपवर्ड डायरेक्शन, अप में ही ट्रेड लेने का क्यों रीजन रहा, जान सकते हैं आप लोग। क्लियर कट आपको दिख रहा होगा कि यहां पर ये कैंडल अपने जोन के बाहर क्लोजिंग इसने दिया था, तो मार्केट ने नेक्स्ट कैंडल क्या बनाया, ग्रीन बनाया। फिर से उसी जोन को जिसको मार्केट ऑलरेडी ब्रेक कर चुकी है, फिर से वहीं आ चुकी है मार्केट, तो यहाँ पर क्लियर कट था, अपवर्ड डायरेक्शन जाना था मार्केट को। अब एक और मैं अपवर्ड डायरेक्शन में लूंगा इस जगह, ठीक, क्योंकि ये जो कैंडल आप देख पा रहे हैं इतनी बुलिश ग्रीन कैंडल, अब ये क्या शो कर रही है, ये वाली कैंडल, ये भी ट्रेड अपनी देखो प्रॉफिट में आ रही है। अब इतनी बुलिश और ग्रीन कैंडल ये क्या शो कर रही है? अरे क्लियर शो कर रही है, क्लियर कट आप लोगों को बता रही है ये कि भैया अब यहां से बायर्स के कंट्रोल में मार्केट आ चुकी है। इतनी बुलिश कैंडल बनने का क्या रीजन रहा, क्या मतलब रहा? आप मैं एक चीज बताइए कि मतलब कहीं ना कहीं अब बायर्स मार्केट को कंट्रोल करना स्टार्ट कर दिया है।
यही रहा, साफ साफ रहा, यही रीजन रहा ना। तो ये चीज है गाइज, मेरा, मेरा मानना ये है कि नेक्स्ट कैंडल कभी आराम से बैठकर मेरे वीडियो आप देखिएगा, मैं, मैं एक एक चीज क्लियर कट समझाता हूँ। ये भी सारी ट्रेड्स अपनी प्रॉफिट में आ चुकी है, ठीक। जितनी आज की ट्रेड मैंने ली है सारी की सारी प्रॉफिट में आ चुकी है, देखिए आप, ठीक। ये देखिए आप, अभी ये चौथी या पांचवी ट्रेड मैंने ली थी, वो भी प्रॉफिट में गई। ये नेक्स्ट कैंडल प्रेडिक्शन का मतलब कुल मिलाकर कैंडल की साइकोलॉजी, मार्केट की साइकोलॉजी और प्राइस एक्शन का ये पावर होता है। ये आपको लाइव मैं ये चीज़ दिखा रहा हूँ। कुछ लोग कमेंट कर देते हैं ना उल्टा सीधा, वो कमेंट करना आज से बंद कर देंगे मेरे ख्याल से। अभी जिनको करना ही है उल्टा सीधा कमेंट, वो बात अलग की है, उसकी बात ही अलग की है। अभी जिसको सीखना ही नहीं है कोई चीज़, केवल कमेंट करना है, ठीक है ना, तो उनका, उनका बात ही उनकी अलग है भाई, उनके लिए मैं क्या ही बोलूं अब, समझ गए ना। तो ये चीज़ है। तो कुल मिला के आपको रिजेक्शन के हिसाब से आपको मार्केट को देखना है, समझना है, कैंडल की साइकोलॉजी को समझना है। अभी ये कैंडल की साइकोलॉजी यहाँ पर क्या बोल रही थी, इस कैंडल ने क्या साइकोलॉजी इसकी क्या रही, और यहाँ पर मार्केट की साइकोलॉजी क्या रही कि जोन को ब्रेक किया, और इस कैंडल की साइकोलॉजी के हिसाब से मैंने यहाँ पर ट्रेड लिया हुआ था। समझ रहे हैं ना मैं क्या बोल रहा हूँ। तो ये सारी चीजें हैं। तो इनको देखिए, उल्टा सीधा कमेंट से अच्छा है कि सीखने का प्रयास करो मेरे ख्याल से, ठीक है। अभी देखिए, मैंने देखा है ये चीज, जो उल्टा सीधी कमेंट्स करते हैं गाइज, मैं सच बोल रहा हूँ, वो कभी जीवन में कुछ सीख, सीख ही नहीं पाते हैं। अभी उस चीज़ को नोटिस करो जो मैंने बताया, लाइव ट्रेड करके आपको दिखाया, उस चीज़ को नोटिस करो, आप मार्केट में नोटिस करो। जब आप ट्रेड करने बैठो तब आप लोग नोटिस करो उस चीज़ को, ठीक है। आप लोग सीखेंगे, जरूर सीखेंगे, ठीक। अभी जिसको किसी को सीखना ही नहीं है तो उसकी बात अलग की है भाई, अभी क्या बोले उसके लिए। यहाँ पर एक अपवर्ड डायरेक्शन में और ट्रेड मैं लूँगा, ठीक, क्योंकि यहाँ पर एक गैप अप कैंडल खुली हुई है, ठीक है, और ये वाली कैंडल ने रिप्रेजेंट कर ही दिया है आप लोगों को कि कहीं ना कहीं मार्केट बुलिश है, ठीक है। तो गैप अप भी हुई है, हालाँकि गैप फिल कर, कर भी सकती। देखिए गैप अप का ये मतलब नहीं होता है कि नई मार्केट को अप ही जाना जाना है। गैप का, गैप अप का ये मतलब होता है कभी-कभी मार्केट, मार्केट उसको तुरंत फिल भी करती है। हो सकता है रेड कैंडल ये बना दे इसको, ये जो गैप दिया है ना इसको अधूरा थोड़ा ना छोड़ेगी मार्केट, इसको कभी ना कभी फिल करेगी, कभी-कभी तुरंत कर देती है। तो गैप अप और गैप डाउन के हिसाब से अगर आप ट्रेड करेंगे तो आप देखिए वो फिर आप रिस्की ट्रेड ले रहे हैं। अब जैसे मैंने ये एक रिस्की ट्रेड लिया हुआ यहाँ, देखो, देखो मैंने क्या बोला था, क्या बोला था, आखिरी में रेड ही क्लोजिंग दिया के, मैंने यही चीज बोला था, गैप तो फिल करेगी ही करेगी मार्केट।
बोला था ना यही चीज, अभी थोड़ी थोड़ी देर पहले बोला है, जरूर रिवर्स करके सुन लो ये चीज, वही मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक। अब मैं अपवर्ड डायरेक्शन में फिर से लूंगा एक, देखते हैं क्या होता है फिर भी, ठीक है, क्योंकि मार्केट का प्राइस कहीं ना कहीं तक यहाँ तक लेकर आए हैं, ठीक है। अभी देखते हैं फिर भी क्या होता है। हालांकि रेड में क्लोजिंग दे दिया इन लोगों ने, ये गड़बड़ किया है। चलो देखते हैं। देखो एक एक कैंडल को प्रेडिक्ट करता हुआ साथ में चल रहा हूँ, मेरे से भी गलती होती है, ऐसा नहीं है, लेकिन रूल के हिसाब से मैं ट्रेड करता हूँ, समझ गए ना। रूल के हिसाब से आप कैसे पूछोगे, कैसे रूल के हिसाब से, देखिए गाइस साफ साफ मैं आपको एक चीज़ आज आज बता दूं, मैं रूल बेस्ड ट्रेडर हूँ, मैं रूल के हिसाब से ही ट्रेड करता हूँ, रूल को ब्रेक नहीं करता हूँ, ठीक है। भले ही मेरी ट्रेड क्यों ना लॉस में चली जाए, ठीक। अभी दो ट्रेड अपनी लॉस में गई और ये चार ट्रेड प्रॉफिट में आ गई। अभी रूल अपना गलत होता या रूल बेस्ड ट्रेडिंग ना करता होता तो शायद हम लॉस में चले जाते, ठीक। अभी छः ट्रेड लिया है, छः कैंडलों को मैंने प्रिडिक्ट किया है, छः में से पांच ट्रेड अपनी प्रॉफिट प्रॉफिट में गई है, एक ट्रेड लॉस में गई, वो भी बहुत छोटी सी, दो ट्रेड केवल, मतलब एक ट्रेड लॉस में गई, बहुत, वो भी कम अमाउंट की, समझ गए ना। तो इसको बोलते हैं रूल, रूल के हिसाब से ट्रेडिंग करना। तो गाइज वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर देना। आप लोगों का ही कमेंट्स था कि सर अगर नेक्स्ट कैंडल आप लाइव मार्केट में प्रिडिक्ट करेंगे तो वो और लाइव साथ में ट्रेड करेंगे, ठीक है ना, तो वो ज़्यादा मुझे समझ में आता है और वही मैंने किया हुआ है यहाँ पर, ठीक है ना। मेरे ख्याल से आपको ये वीडियो बहुत समझ में आएगा, इससे बहुत कुछ आप लोगों को सीखने को मिलेगा, आप लोग काफ़ी कुछ इससे सीख सकते हैं, ठीक है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपका दिन शुभ हो। और टेलीग्राम जरूर भाई मेरे ज्वाइन कर लेना, ठीक है ना। आपका दिन शुभ हो।